हलो फ्रेंड्स आज हम लोग वास्तिक संख्याओं के लिए घातांक नियम पढ़ेंगे तो घातांक नियम अगर बेश बराबर हो तो हम घातांकों को कैसे उनका जोड या घटान करते हैं तो देखिए अगर एक फर्मुलाय है कि यह पावरियम और यह पावरियम जहां देख हैं दोनों के बेश बराबर हैं अगर इस तरह का दिया हो तो हम उनके घातों को जोड देते हैं हम जोड करके इसको लिख देंगे यह पावरियम प्लस यह तो इस फर्मुले जैसे देखिए एक जामपस को समझ लेंगे जैसे लिखिया है पाँच घाते साथ इंटू क्या है देख रहे हैं दोनों का आधार बराबर है तो हम इसको इस तरह लिख सकते हैं पाँच घाते साथ धन आठ लिख सकते हैं यह हो जाए कितना पाँच घाते पंद्रा हो जाएगा इसी तरह अगर कोई संक्या लिखी गई है कि दो घाते आठ और गुड़े दो घाते त तीन गुड़े में दो घाते पांच लिखे गया त हम क्या करेंगे इन सब को देख रहे हैं सब का आधार बराबर है त हम इसको लिख देंगे दो घाते आठ धन तीन धन पांच जोड़ देंगे सब हो जाएगे दो घाते आर तीन येरप सोला होगे इसी तरह कुशी भी संग्या को हम बड़े सरल घंक से कर सकते हैं जैसे लिख लिक़े रहे तीन घाते पांच गुड़े तीन घाते दो बुड़े तीन घाते माइनियस साथ लिखा गया अब देखिए हम इसको कैसे करेंगे अब देखिए हम इसको लिखेंगे तीन घाते माच धान दो माइनियस साथ तो कितना हो जाएगे यह देख रहें तीन घाते साथ माइनियस साथ अर्थाते होगे तीन घाते जीरो होगे अब तीन घाते जीरो अगर किसी संख्या की घात जीरो हो जाती है तो उसका मान हमेशा एक होता है तरह से इसका मान आजाएगा ए इसी तरह से हम देखिए इस प्रस्ण को भी कर सकते हैं देखिए फार्वला इस तरह का है कि अगर ये पावर इयम और होल पावर इयम कहने का अर्थ है कि कुछी संख्या की घात के उपर घात लगी है तो हम उसको कैसे हल करेंगे तो हम क्या करेंगे घात का घात में गुलग कर देंगे और लिख देंगे ये पावर हो जाएगा ये में येन हो जाएगा जैसे देखिए लिख्या गया है कि पांच घाते साथ इसको पर देखे घाते साथ पांच की लगी है तो हम इसको लिख देंगे पांच घाते साथ गुड़े पांच हो जाएगा इसको लिख देंगे पांच घ पाइंटीस हो गया ऐसी तरह एगर लिख्या गया कोई कि दो घाते तीन और खुल घाते साथ हम इसको लिख दे किस दो घाते कितना हो जाएगा सात्री एकाइस हो य कोई संख्यार है सात घाते तीन गाते चार लिख्या है तो हम इसको लिख देंगे साथ गाते चार दियाई बारा बारा हो गया आसा करते हैं कि आपको अच्छे डंग से समझ में आ गया होगा इसी तरह से हम देखिए इस प्रस्ण को भी कर लेंगे ऐसे देखिए लिख्या गया है कि ए पावर एम बटे ए पावर एन बराबर ए पावर एम माइनस एन तो ऐसे प्रस्ण को अपर करने के लिए हम क्या करेंगे हम इसको इस तरह लिख देंगे यह हो जाएगा तीन गाते साथ और यह माइनस चार हो जाएगा तो बराबर कितना आ साथ भागे पांच घाते तीन लिख्या है तब ही हम करेंगे इसको लिखेंगे पांच घाते साथ माइनिस तीन कर देंगे साथ माइनिस तीन कर देंगे कितना जाएगा यह आ जाएगा पांच घाते चार तो असर करते हैं कि आपको अच्छे ढंक से समझ में आ गया होगा देखिए कुछ इस तरह का है जैसे लिख्या रहे A पावरियम B पावरियम कहनेकार थे हैं कि अगर संख्याएं भिन्द भिन्द हो लेकिन उनकी घातें बराबर हो तो हम उसको कैसे लिख सकते हैं तो देखिए अगर इस तरह लिख्या रहा है तो हम इसको लिख सकते हैं A B पावरियम मैंने हमों संख्याएं को दोनों का गुड़ा कर दें गुड़ा करके उपर घात लगा देंगा जैसे देखिए लिख्या गया है कि 2 घाते 2 बटा 3 और यहांप देखे लिखे हो गया है 3 घाते 2 बटा 3 देख रहे हैं दोनों का घास बराबर है तो हम इसको यह तरह लेख सकते हैं कि 2 गुडे 3 2 गुडे 3 और कुल घात उपर हो जाएगा 2 बटा 3 मैंने हम इसको लिख देंगे यह बजाएगा च्छा घाते दो गटा तीन हो गया इसी तरह अगर कोई संख्या लेगे पांच घाते पांच लिख्या गया है और साथ घाते पांच लिख्या गया तम क्या करेंगे इसको लिख सकते हैं कितना यह हो जाएगा पांच गुड़े साथ और उपर गात इसकी पांच हो जाएगा माने हो जाएगे पाइंटिस गाते पांच हो जाएगा इसी तरह से कोई संख्या अगर लिखी गई है कि 2 घाते 3 गुडे 3 घाते 3 और गुडे 4 घाते 3 इस तरह लिखे गया है, तो आप इसको क्या लिख सकते हैं? आप इसको см सी तरह लिख सकते हैं, 2 गुडे 3 गुडे 4 और खुल को उपर घात लग भी हैं, इसके मत क्या करेंगे इनको जोड़ें तीन दोने च्छ, च्छ, चव के यह होगी है चवबिस, चवबिस की घात तीन होगी है आसा करते हैं कि वीडियो को पसंद आई होगी लाइक जिरूर करें, सब्सक्राइब करना मत मुलिएगा और हमें कमेंट जिरूर करेंगे, थांक्यू बेरिमेच